Hello, my dear young friends. You are most welcome in Renu's channel Naayab Thoughts In English. और आज हम करने जा रहे हैं class ninth Beehive lesson number 3, The Little Girl, and it is written by Katherine Mansfield. बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है और छोटे बच्चे जो होते हैं उनकी मेंटालिटी, उनकी साइकोलॉजी बड़े ही अच्छे ढंग से कैथरीन मैंसफील्ड ने इसमें क्लियर की है। और इसका जो स्टोरी का जो थीम है वो ये है कि यंग चिल्ड्रन जो है वो हमेशा समझते नहीं हैं कि जो उनके पेरेंट्स हैं उनके बिहेवियर को नहीं समझते हैं, अ, और उन्हें नहीं पता चलता कि ये पेरेंट्स हमारे डांट रहे हैं तो उन्हें बहुत गुस्सा आता है, मार रहे हैं तो गुस्सा आता है। हालाँकि मारना नहीं चाहिए बच्चों को और बच्चों को प्यार से समझाना चाहिए, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स जो है वो हल्का सा स्लैप वगैरह बच्चों को लगा देते हैं। तो बच्चों को पनिश करने के लिए, थोड़ा सा बच्चे के मन में डर बैठाने के लिए, और जिससे कि बच्चा आगे ऐसे कोई काम को ना करे जिससे कि उसे नुकसान पहुँचे। तो इस स्टोरी के अंदर जो है चिल्ड्रन जो है, अ, लेकिन कुछ समय के बाद जो बच्चे हैं वो, अ, सक्सीड हो जाते हैं ये फाइंड करने में, रीजंस को फाइंड करने में कि जो उनके पेरेंट्स के एक्शंस हैं या जो उनके वर्ड्स हैं वो जो हैं कैसे हैं, वो, अ, उनके लिए, उनके, अ, बच्चों की, अ, गुडनेस के लिए ज़्यादा अच्छे हैं। तो इसमें जो एक लिटिल गर्ल है जिसका नाम है केजिया, केजिया का कैरेक्टर इसके बहुत इंपॉर्टेंट है। और केजिया जो है एक लिटिल गर्ल के गर्ल है जिसके नाम से चैप्टर है ये। और वो बहुत अपने फादर से डरती है और वो ये सोचती है उसके फादर बहुत स्ट्रिक्ट हैं, फिजिकली बहुत स्ट्रांग हैं। लेकिन बाद में क्या होता है, शी रियलाइजेस, और उसको जो है वो रियलाइज़ होता है, केजिया को, अ, रियलाइज़ होता है कि जो उसके फादर हैं वो बहुत ही ज़्यादा लोनली हैं और उसके फादर जो है फिज़िकली भी मेंटली बहुत वल्नरेबल हैं और उनको भी देखभाल की ज़रूरत है। क्या होता है कि वो रियलाइज़ करती है कि उसके फादर सख्त मेहनत करते हैं और इतने थक जाते हैं कि वो मिस्टर मैकडोनल्ड जो कि अपने बच्चों के साथ, उनके नेबर हैं, अपने बच्चों के साथ खेलते हैं, वो मिस्टर मैकडोनल्ड नहीं बन सकते और क्योंकि अपने काम से थक जाते हैं मेहनत करने के बाद। और फिर क्या होता है कि वो ये भी समझ जाती है कि उसके फादर ने अगर उसको डांटा है या पनिशमेंट दी है तो वो इसलिए क्योंकि उसने उनके इम्पॉर्टेंट पेपर्स को फाड़ दिया था। तो ये जो स्टोरी है ये केजिया की है, लिटिल गर्ल है केजिया, और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। बच्चों की साइकोलॉजी को बहुत ही अच्छे ढंग से ये क्लियर करता है lesson. Okay, now without wasting even a single minute, मैं आपको, अ, समरी बहुत ज़्यादा नहीं दे रही हूँ, हम इसी के अंदर ही इसको पढ़ेंगे। The Little Girl written by Katherine Mansfield. Before you read, do you feel you know your parents better now? क्या अब आप महसूस करते हैं कि आप अपने पेरेंट्स को अच्छे से जानते हैं?
Than when you were much younger, बजाय उस समय के जब आप बहुत छोटे थे। Perhaps you now understand the reasons for some of their actions. शायद अब आप समझ गए होंगे कुछ उनके ऐसे actions that used to upset you earlier, उनके ऐसे काम जो कि आपको पहले निराश करते थे, आपको अपने पेरेंट्स पर बहुत गुस्सा आता था। This story about a little girl whose feelings for her father change from fear to understanding. ये कहानी एक छोटी सी लड़की की जिसकी फीलिंग्स, जिसकी भावनाएँ जो हैं अपने फादर के लिए बदल जाती हैं। फ्रॉम फियर टू अंडरस्टैंडिंग, डर से, डर उसकी जो फीलिंग्स थी पहले वो डर की थी, लेकिन अब उसकी समझदारी अपने फादर को समझने की बढ़ जाती है। Will probably find an echo in every home, और इस तरह की गूंज, इस तरह की बच्चों की मेंटालिटी, बिहेवियर, पेरेंट्स के एक्शंस, उनके वर्क हर घर में देखने के लिए मिल जाते हैं। हर घर की कहानी है ये। Now the little to the little girl he was a figure to be feared. छोटी लड़की के लिए उसके फादर एक डर का फिगर थे, डर का एक फिगर थे। एंड अवॉइडेड, और उस जो लड़की थी डर के मारे अपने फादर को अवॉइड करती थी, नज़रअंदाज करती थी। Every morning before going to work, अब सुबह हर रोज़ अपने काम पर जाने से पहले, he came into her room, वो अपनी बेटी केजिया के कमरे में, लिटिल गर्ल के कमरे में आते and gave her a casual kiss, और उसे बड़े प्यार से चूमते। To which she responded with goodbye father, और इस पर केजिया जवाब देती थी, अपने फादर को गुड बाय करती थी। And oh there was a glad sense of relief, और बड़े ही उसको सेंस ऑफ रिलीफ, उसे बड़ा आराम मिलता था, बड़ी खुश हो जाती थी। When she heard the noise of the carriage, और जैसे ही वो सुनती थी कि गाड़ी की आवाज़ आ रही है, ग्रोइंग फेंटर एंड फेंटर, गाड़ी की आवाज़ जिस पर उसके फादर बैठ कर जाते थे वो हल्की और हल्की होती जा रही थी। डाउन द लॉन्ग रोड, लंबी सड़क के ऊपर गाड़ी चलती जा रही थी और उसे पता चल जाता था कि गाड़ी की आवाज़ हल्की और हल्की हो रही है, उसके फादर गाड़ी में बैठकर घर से दूर जा रहे हैं। In the evening when he came home, शाम के समय जब उसके फादर घर आते थे, she stood near the staircase, Kezia सीढ़ियों के पास खड़ी रहती थी, and heard his loud voice in the hall, और हॉल के अंदर अपने फादर की तेज ऊँची आवाज़ सुनती थी। Bring my tea into the drawing room, मेरी चाय ड्राइंग रूम में लेकर के आओ। Hasn't the paper come yet, क्या अभी अखबार नहीं आया अब तक? Mother go and see if my papers out there, माँ जाओ और देखो क्या मेरा, मेरे पेपर जो है वहाँ पर हैं। And bring me my slipper, जाओ मेरी चप्पलें लेकर आओ।
Kezia, mother would call to her, और मदर जो है आवाज़ लगाती, Kezia, if you are a good girl you can come down. Kezia, अगर तुम एक बहुत अच्छी लड़की हो ना तो नीचे आओ and take off father's boots, और अपने फादर के जूते ले जाओ। Slowly the girl would slip down the stairs. धीमे धीमे लड़की नीचे सीढ़ियों से उतर कर आती। More slowly still across the hall, और और धीमे उसकी चाल हो जाती जब तक कि वो हॉल को क्रॉस करती। And push open the drawing room door, और ड्राइंग रूम के दरवाजे को धकेल कर खोलती। By that time he had his spectacles on. इस समय तक उसके फादर काम पर से आकर अपने ड्राइंग रूम में बैठे हैं और उनका चश्मा नाक पर चढ़ जाता। And looked at her over them in a way, और चश्मे के ऊपर से वो इस तरह से देखते, that was terrifying to the little girl, और उनकी ये लुक लड़की को भयभीत कर देती, डरा देती। Well Kezia, hurry up, Kezia जल्दी करो, and pull off these boots, ये जूते उतार कर ले जाओ, एंड टेक देम आउटसाइड, इन जूतों को बाहर की तरफ ले जाओ। Have you been a good girl today, आज तुम अच्छी लड़की बनी थी। I don't know father, मैं, मैं नहीं जानती फादर। ये ड ड एक स्टैमरिंग होती है, हकलाना है बच्चे का डर के मारे। यू ड ड डोंट नो, तुम न, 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 नहीं जानती। If you stutter like that, अगर तुम इसी तरह हकलाती रही, mother will have to take you to the doctor, माँ तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाएगी। She never stuttered with other people, Kezia दूसरे लोगों के साथ नहीं हकलाती। Had quite given it up, उसने ये सब कुछ छोड़ दिया। बट ओनली विथ फादर, लेकिन सिर्फ हकलाती है वो अपने फादर के साथ क्योंकि उनसे डरती है। Because then she was trying so hard to say the words properly, क्योंकि उस समय वो कोशिश करती है शब्दों को अच्छे ढंग से कहने की और इसीलिए केजिया हकलाने लगती है। What is the matter, क्या बात है? What are you looking so wretched about, तुम इतनी रेस्ट का मीनिंग इतनी ज़्यादा दुखी क्यों लग रही हो, बेचारी क्यों लग रही हो? Mother, I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. माँ, मैं चाहता हूँ तुम इस बच्चे को सिखाओ कि मरने के कगार पर मत पहुँच जाया करे, ऐसा लगता है जैसे ये लड़की मरने वाली है। हेयर केजिया, यहाँ Kezia, carry my tea cup back to the table carefully, ये मेरा चाय का कप वापस सावधानी से टेबल की ओर ले जाओ। He was so big, और फादर कैसे थे, बहुत बड़े थे। His hands and his neck, उनके हाथ और उनकी गर्दन बहुत बड़ी थी। स्पेशली हिज माउथ, विशेष रूप से उनका मुंह। When he yawned, yawn meaning जब वो उबासी लेते थे मुंह पूरा खोल कर, तब उनका मुंह इतना बड़ा लगता था।
Thinking about him alone was like thinking about a giant. और जब केजिया अकेले में अपने फादर के बारे में सोचती थी ना, तो उसे लगता था वो एक शैतान के बारे में सोच रही है। ऐसा आप अपने फादर के बारे में, जो बच्चे बहुत डरते हैं अपने पेरेंट्स से, उनको ऐसे ही लगता है कि हमारे पेरेंट्स जो है वो शैतान हैं। नाउ ऑन संडे आफ्टरनून्स और रविवार की दोपहरों में grandmother sent her down to the drawing room. Grandmother दादी माँ नीचे भेज देती थी केजिया को ड्राइंग रूम में to have a nice talk with father and mother, जिससे कि वो अच्छी अच्छी प्यारी बातें करे अपने पिता से और अपनी माँ से। But the little girl always found mother reading. लेकिन छोटी लड़की जैसे ही ड्राइंग रूम में आती थी वो क्या पाती थी कि उसकी मदर पढ़ रही होती थी and father stretched out on the sofa, और उसके फादर पैर पसार कर सोफे पे पड़े होते थे। देख सकते हैं, you people can see it that mother she is sitting on the sofa and she is reading and father देखिए दो तकिया लगा करके और पैर फैलाकर सो रहे हैं। His handkerchief on his face, उनका रुमाल उनके चेहरे पर, his feet on one of the best cushions, और उनके पैर उसके एक सबसे अच्छे छोटे से कुशन पर रखे होते थे। कुशन एक चौरस तकिया होता है, पिलो रेक्टेंगल तकिया होता है और कुशन चौरस तकिया होता है जिसके जो स्क्वायर की तरह होता है। स्लीपिंग साउंडली एंड स्नोरिंग, जो कि गहरी नींद में सो रहे होते थे और क्या कर रहे होते थे, खर्राटे ले रहे होते। स्नोरिंग का मीनिंग खर्राटे लेना। That a little girl always found mother reading and father stretched out on the sofa. Okay, now she sat on a stool. वह स्टूल पर बैठ जाती, ग्रेवली, गंभीरता से, सीरियसली, वॉच्ड हिम, उन्हें देखती रहती, अंटिल ही वोक, जब तक कि उसके फादर ना उठ जाते। अंटिल एक नेगेटिव कनेक्टर होता है, उसके नेक्स्ट वाला सेंटेंस नेगेटिव हो जाता है। एंड स्ट्रेस्ड, स्ट्रेस का मतलब उबासी लेना, अपने शरीर को खींचना। एंड आस्क द टाइम, और वो समय पूछते। देन लुक्ड एट हर, और फिर केजिया की ओर देखते। डोंट स्टेयर सो केजिया, केजिया इस तरह मत घूरो। स्टेयर का मतलब लुक कॉन्स्टेंटली, लगातार देखना। You look like a little brown owl, ऐसे तो तुम छोटी सी भूरे रंग की उल्लू लगती हो। One day when she was kept indoors with a cold, एक दिन की बात है जब केजिया घर में ही थी और उसको कोल्ड हो रहा था, that she was suffering from जुकाम, जुकाम से उसको परेशान थी वो। Her grandmother told her that father's birthday was next week, और उसकी दादी माँ ने बताया कि उसके फादर का जन्मदिन अगले हफ्ते आ रहा है। And suggested she should made him a pin cushion, उसकी दादी ने सुझाव दिया कि उसे एक पिन कुशन बनाना चाहिए, एक चौरस तकिया अपने फादर के लिए बनाना चाहिए, फॉर अ गिफ्ट, उसके लिए उपहार के लिए, out of a beautiful piece of a yellow silk, एक पीले रंग के सिल्क के सुंदर कपड़े का उसे एक कुशन, पिन कुशन बनाना चाहिए।
लेबोरियस, लेबोरियसली, बड़ी ही मेहनत से, work hard, she worked hard with double cotton, और डबल कॉटन का कपड़ा रख कर the little girl stitched three sides, छोटी लड़की ने तीनों साइड को सिल दिया। But what to fill it with, लेकिन इसमें अब मैं क्या भरूं? That was the question, यही सवाल था। The grandmother was out in the garden, दादी माँ बाहर बगीचे में थी। And she wandered into mother's bedroom to look for scraps. और केजिया, वांडर्ड का मतलब भटकती हुई, इधर उधर घूमती हुई, कतरने ढूंढ रही है वो उसमें भरने के लिए, अपनी मदर के बेडरूम में आई to look for scraps. Scraps क्या होती हैं? छोटे छोटे कागज़ के टुकड़े, कपड़े के टुकड़े, जो कि जो है वो जो कि घर में अक्सर काम में नहीं आते। ऑन द बेड टेबल, और बेड के बराबर में जो टेबल थी, she discovered, उसने पाया, a great many sheets of fine paper, पतले पतले कागज़ों की शीट्स को उसने पाया। गैदर्ड देम अप, उसने इकट्ठा किया, tore them into tiny pieces, उनको छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़ दिया, and stuffed her case, case यहाँ पर पिन कुशन है, और उसने भर दिया, ठूंस दिया छोटे छोटे कागज़ के टुकड़ों को अपने पिन कुशन में। Then sewed up the fourth side, और फिर चौथी साइड को भी सिल दिया। That night there was a hue and cry in the house. Hue and cry का मतलब जोर जोर से आसमान सिर पे उठा लेना। ह्यू एंड क्राई एक ईडियम है बेटा, जिस सिर पे उठा लेना, जोर जोर से गुस्से में आवाज़ें आ रही थी घर में। Father's great speech for the port authority had been lost. Father की एक स्पीच थी, उन्होंने लिखी थी, जो कि उन्हें पोर्ट अथॉरिटी पे देनी थी, वो खो गई थी। रूम्स वर सर्च, सारे कमरों की, की तलाशियाँ हुई। सर्वेंट्स क्वेश्चन्ड, सारे नौकरों से सवाल किए गए। Finally mother came into Kezia's room. अंत में जो उसकी मदर थी वो केजिया के कमरे में आई। Kezia, I suppose you didn't see some papers on a table in our room. Kezia, मैं सोचती हूँ तुमने हमारे कमरे में टेबल पर कागज़ों को तो नहीं देखा होगा। ओ यस, हाँ, she said, उसने कहा, I tore them up for my surprise. मैंने सरप्राइज गिफ्ट बनाने के लिए, फादर के बर्थडे का गिफ्ट, सरप्राइज गिफ्ट बनाने के लिए मैंने उनको फाड़ दिया। What screamed mother, क्या? माँ चिल्लाई। Come straight down to the dining room this instant, इसी समय नीचे सीढ़ियों पे डाइनिंग रूम के अंदर आओ। And she was dragged down to where father was pacing to and fro, और केजिया को घसीट कर नीचे लाया गया जहां उसके father pacing to and fro का मतलब कमरे में इधर उधर चक्कर लगाना। हैंड्स बिहाइंड हिज बैक, हाथ पीछे बांधे हुए थे उसके फादर ने। वेल, ही सैड शार्पली, और फादर ने कहा अच्छा, उन्होंने तीखे रूप से कहा। मदर एक्सप्लेन्ड, मदर ने बताया। He stopped and stared at the child, वह ठहरे और घूरने लगे लड़की को। चाइल्ड कौन है? केजिया।
Did you do that? क्या ये तुमने किया? No no no, she whispered. वह फुसफुसाई। विस्पर्ड का meaning to speak in a low tone. Mother go up to her room, माँ जाओ इसके कमरे में, and fetch down the damn thing, और उस दुष्ट चीज को लेकर आओ। डैम थिंग क्या चीज़ है? उसका pin cushion which she has prepared for the surprise gift for her father, for her father's birthday. See that the child's had put to bed this instant, इसी समय इस बच्चे को बिस्तर पर ले जाओ। Crying too much to explain, Kezia इतना रोई कि वह एक्सप्लेन नहीं कर पाई। बेटा जहाँ पर डबल टू और टू आता है वहाँ भी नेगेटिव सेंस निकलता है। इतना रोई कि एक्सप्लेन नहीं कर सकी। She lay in the shadowed room, और केजिया जो है वो शैडोड रूम के अंदर छाया, कमरे के अंदर छाया थी। वहाँ पर room watching the evening light, जो कि शाम की रोशनी को देख रही थी। Make a sad little pattern on the floor, और फर्श के ऊपर अपनी एक दुखी छाया को, छोटी सी दुखी छाया को देख रही थी। Then father came into the room, और फादर उसके कमरे में आए with a ruler in his hands, उनके हाथ में रूलर क्या, एक फुट्टा, जिससे कि हम फुट्टा होता है स्केल जिसे कहते हैं, लकड़ी का भी होता है, प्लास्टिक का भी होता है, कमरे में लेकर आए। I am going to beat you for this, he said, मैं तुम्हें इसके लिए पीटने जा रहा हूँ, उन्होंने कहा। ओह नो नो, she screamed, वह चिल्लाई, नहीं नहीं। Hiding under the bed clothes, और बिस्तर की चादर के नीचे छुप गई। ही पुल्ड देम असाइड, और उन्होंने उसको खींचकर आगे किया। सिट अप, बैठ जाओ, ही ऑर्डर्ड, उन्होंने आदेश दिया। And hold out your hands, अपने हाथ आगे करो। You must be taught once, तुम्हें एक बार सिखाया जाना चाहिए। And for all not to touch what does not belong to you, और तुम्हें सिखाया जाना चाहिए कि तुम्हें उन चीज़ों को नहीं छूना चाहिए जो तुम्हारी नहीं है। But it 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 was for your birthday, लेकिन ये आपके जन्मदिन के लिए था। केजिया ने क्या किया था बेटा? केजिया ने जो कागज़ थे, फाइन शीट्स थी, वो एक स्पीच थी फादर की पोर्ट अथॉरिटी की, उसको टुकड़े टुकड़े करके और उसमें भर दिया, क्योंकि केजिया को नहीं पता था, है ना। इनोसेंट है केजिया, लेकिन उसे जो चीज़ उसको बिलोंग नहीं करती, जो चीज़ हमारी नहीं है, उसे हमें नहीं छूना चाहिए। Now down came the ruler on her little pink palm, उसकी छोटी गुलाबी हथेलियों पर फुट्टा आके फुट्टा पड़ा। आवर्स लेटर, एक घंटे के बाद, when grandmother had wrapped her in a shawl, एक घंटे के बाद दादी ने उसको लपेट लिया, रैप्ड का मीनिंग कवर्ड, उसे लपेट लिया शॉल के अंदर, and rocked her in a rocking chair. Rocking chair क्या होती है? वो झूलने वाली कुर्सी जो होती है, उसको अपने साथ लपेटकर अपने पास, अपने ऊपर लिटा लिया। The child clung to her soft body. अपनी दादी की कोमल शरीर से केजिया चिपट गई। What did God make fathers for, she sobbed. वह सुबकने लगी कि भगवान ने पिताओं को क्यों बनाया। Here is a clean hanky, ये लो साफ रुमाल लो डार्लिंग, प्रिय ये साफ रुमाल लो। ब्लो योर नोज, अपनी नाक साफ करो। Go to sleep pet, pet किसी डियर को कहते हैं। सोने जाओ अब। You will forget all about it in the morning, तुम सुबह तक सब कुछ भूल जाओगी। I tried to explain to father, मैंने अपने फादर को बताने की कोशिश की, but he was too upset to listen tonight, लेकिन वो इतने ज़्यादा अपसेट हैं कि बिल्कुल मेरी बात को आज की रात नहीं सुन पाए। But the child never forgot, लेकिन चाइल्ड केजिया ये सब नहीं भूली। Next time she saw him, he she quickly put both hands behind her back. वो जब भी अब अगली अपने फादर को देखती, जल्दी से अपने हाथों को पीछे बांध लेती। And a red colour flew into her cheeks, और उसके गाल डर के मारे लाल हो जाते। The McDonalds lived next door. McDonald उनके पड़ोसी थे। They had five children, उनके पांच बच्चे थे। Looking through a gap in the fence, दीवार में जरा से छेद में से, the little girl saw them playing tag in the morning. और टैग क्या होता है? पकड़न पकड़ाई का खेल होता है बेटा। और उसने देखा, छोटी लड़की ने देखा, शाम के समय वो अपने पांच बच्चों के साथ टैग पकड़न पकड़ाई खेल रहे थे। The father with the baby Mao, और मिस्टर मैकडोनल्ड जो कि फादर हैं, उन्होंने baby Mao on his shoulder, उसे अपने कंधे पे बैठाया हुआ था। Two little girls hanging on to his coat pockets, दो लड़कियां उनके कोट की पॉकेट को पकड़कर झूल रही थीं। Ran round and round the flower beds, और वो लोग फूलों की जो क्यारियां थीं उनके आसपास गोल गोल घूम रहे थे, दौड़ रहे थे। शेकिंग विद लाफ्टर, खुश हंसी से हिल रहे थे। Once she saw the boys turn the hose on him, उन्होंने देखा कि लड़कों ने, दो लड़कों ने हॉज पानी का पाइप होता है, अपने फादर की ओर पानी का पाइप मोड़ दिया। And he tried to catch them laughing all the time, और फादर सारा समय हंसते हुए उन बच्चों को पकड़ने लगे। Then it was she decided that there were different sorts of father, और तब केजिया ने निर्णय लिया कि सब पिता अलग अलग तरह के होते हैं। सडनली वन डे, एक दिन अचानक, मदर बिकेम इल, माँ बीमार हो गई। And she and grandmother went to hospital, और केजिया की मदर और उसकी दादी माँ अस्पताल चली गई। The little girl was left alone in the house, छोटी लड़की घर में अकेली थी। विद एलिस द कुक, अपने रसोइये एलिस के साथ। That was all right in the day time, दिन के समय तो ये सब कुछ ठीक था। Yes, you people can watch that five children and Mister McDonald, they are playing. ये देखिए वो लोग खेल रहे हैं और केजिया जो है फेंस में से, छेद में से वहाँ से देख रही है। But while Alice was putting her to bed, लेकिन जैसे ही एलिस ने उसको बिस्तर पर रखा, she grew suddenly afraid, Kezia अचानक डर गई। What will I do if I have a nightmare, she asked. उसने कहा मैं क्या करूँगी अगर मुझे सपना आया, बुरा सपना आया। I often have nightmares, मुझे अक्सर बुरे सपने आते हैं। And then granny takes me into her bed, और जब मुझे बुरे सपने आते हैं तो मेरी दादी अपने बिस्तर पर मुझे ले जाती है। I can't stay in the dark, मैं अंधेरे में नहीं रह सकती। It all gets whispery, अंधेरे में मुझे किसी के फुसफुसाने की आवाज़ आती है। You just go to sleep child, said Alice. Cook ने, रसोइये ने कहा, तुम इसी समय सोने के लिए जाओ बेटा। पुलिंग ऑफ हर सॉक्स, उसकी मोजों को उतार दिया। And don't you scream and wake your poor pa, देखो चिल्लाना मत और अपने बेचारे पिता को मत उठाना। But the same old nightmare came, और वही सपना केजिया को बुरा सपना वापस आता है। क्या सपना था? The butcher with a knife, एक कसाई चाकू लेकर, रस्सी लेकर, who came nearer and nearer, जो कि उसके नज़दीक और नज़दीक आ रहा था। स्माइलिंग that dreadful smile, उसकी मुस्कुराहट भयानक थी। While she could not move, और केजिया हिल नहीं पा रही थी। Could only stand still, सिर्फ शांत चुप खड़ी थी। क्राइंग आउट, चिल्ला रही थी। ग्रैंडमा ग्रैंडमा, दादी दादी। She woke shivering to see father beside her bed, कांपते हुए उसने देखा कि उसके फादर उसके बिस्तर के नज़दीक खड़े थे। A candle in his hand, उनके हाथ में एक मोमबत्ती थी। What is the matter, क्या बात है, उन्होंने पूछा। ओ अ बूचर, अ नाइफ, एक कसाई, एक चाकू। I want granny, मुझे दादी चाहिए। He blew out the candle, उन्होंने मोमबत्ती बुझाई। बेंट डाउन, नीचे झुके, and caught up the child in his arms, अपने हाथों में केजिया को उठा लिया। Carrying her along the passage, और आँगन में से अपने घर में, टू द बिग बेडरूम, अपने घर में लेकर, कमरे में लेकर, बेडरूम में लेकर चले गए। A newspaper was on the bed, अखबार बिस्तर पर पड़ा था। He put away the paper, उन्होंने कागज़ को, अखबार को एक और किया। Then carefully tucked the child, और बड़ी सावधानी से बच्चे को, टक्ड का मीनिंग बड़ी ही, uh, covered up utterly, uh, nicely in bed, और बिस्तर पर लिटाकर अच्छे से उसको टक्ड अप कर लिया, ढक दिया। He lay down beside her, वो अपने फादर के बराबर में लेटी हुई थी। Half asleep still.
और अभी भी आधे सोए हुए, still with the butcher smile, अभी भी कसाई की मुस्कुराहट, all about her it seemed, उसे अपने आसपास दिखाई दे रही थी। She crept close to him, वह रेंग कर अपने फादर के नज़दीक चली गई। स्नगल्ड हर हेड, स्नगल्ड का मीनिंग होता है moved into a warm comfortable position, एक ऐसी आरामदायक पोजीशन पर, क्लोज टू अनदर पर्सन, कि बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में किसी दूसरे के पास कंफर्टेबली चले जाना। Now snuggled her head under his arm, और अपने सर को उसने अपने फादर की बाजू के नीचे रख लिया। Held tightly to his shirt, उनकी कमीज को कसकर पकड़ लिया। Then the dark did not matter, she lay still. अब अंधेरा नुकसान नहीं कर सकता, वह शांत लेटी थी। Here rub your feet against my legs, अपने पैरों को मेरे पैरों के साथ रगड़ो। एंड गेट देम वार्म, उन्हें गर्म कर लो। सेड फादर, फादर ने कहा। टायर्ड आउट, बिल्कुल थके हुए। He slept before the little girl, वह छोटी लड़की से पहले सो गए। A funny feeling came over her, एक बहुत ही मज़ेदार भावनाएँ फीलिंग जो है लिटिल गर्ल को हो रही थी। पुअर फादर, बेचारे पिता। नॉट सो बिग, इतने बड़े नहीं थे आफ्टर ऑल जितने कि उन्हें जायंट लड़की को दिखाई देते थे। And with no one to look after him, कोई नहीं है उनकी देखभाल करने के लिए। He was harder than grandmother, वह दादी माँ से कहीं ज़्यादा सख्त थे। But it was a nice hardness, लेकिन उनकी सख्ती अब अच्छी लग रही थी। And every day he had to work, हर रोज़ उन्हें काम करना पड़ता है। And was too tired to be Mister McDonald, इतने ज़्यादा थक जाते हैं कि मिस्टर मैकडोनल्ड नहीं बन सकते। She had torn up all his beautiful writing, Kezia ने उनकी सारी खूबसूरत लेखों को फाड़ दिया। She stirred suddenly, धीमे से वह हिली, stirred meaning moved, and sighed, और उसने दुख से आ ली। What is the matter, asked her father. Father ने पूछा क्या बात है बेटा? अनदर ड्रीम, दूसरा सपना। ओ सेड द लिटिल गर्ल, छोटी लड़की ने कहा, ओ my head is on your heart, मेरा सिर आपके दिल के ऊपर रखा है। I can hear it going, मैं इसे धड़कते हुए सुन सकती हूँ। What a big heart you have got father dear, मेरे प्रिय फादर तुम्हें, तुम आपका कितना बड़ा दिल है। देखिए आप केजिया समझ पाई है ना कि now she could understand कि जो फादर होते हैं उनको बहुत सख्त मेहनत करनी पड़ती है, वो अपनी फीलिंग को इतने अच्छे ढंग से जो है वो नहीं समझा सकते, नहीं बता सकते हैं जितनी की। और मदर जो है वो अपने अगर कोई प्रॉब्लम है तो they can, she can shed tear, लेकिन फादर आँसू नहीं बहा सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ होती है कि जो फादर होते हैं वो बच्चों के लिए क्या होता है, शेल्टर, पूरा शेल्टर जो है वो बच्चों के लिए रखते हैं, हर चीज़ को फुलफ़िल करते हैं। सिर्फ हार्श होते हैं, स्ट्रिक्ट होते हैं, क्यों? उन्हें ऐसा होना पड़ता है। ओके, तो अपने फादर से आप बहुत प्यार करें और उनकी फीलिंग्स को समझें, ये समझें कि वो स्ट्रिक्ट क्यों हैं। ठीक है, ओके, नाउ नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good luck and good bye dear friends.